तो दोस्तों ILT20 2024 में अब तक 24 मैच खेले जा चुके हैं और इन 24 मैचों के बाद Points table में काफी बड़ा उलटफेर देखने को मिला है, जहां Points table में सबसे टॉप पर एमआई एमिरेट्स से बनी हुई है, तो ये सबसे आखिरी पायदान पर शारजाह वॉरियर्स है। तो ऐसे में Points table में कौन सी टीम कितने पॉइंट के साथ किस पायदान पर है और यहां से प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए किस टीम को अब कितने मैच और जीतने होंगे, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी जो है मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ILT20 2024 के Points table में 24 मैचों के बाद सबसे आखिरी यानी छठे पायदान पर है शारजाह वॉरियर्स। इस टीम ने अब तक 8 मैच खेला और इन 8 मैचों में से सिर्फ 3 मैच में इस टीम को जीत मिली है, जबकि 5 मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। शारजाह वॉरियर्स के पास टोटल 6 पॉइंट है, नेट रन रेट जो है माइनस टू पॉइंट जीरो वन nine है और ये टीम ऑलमोस्ट प्ले ऑफ की रेस से बाहर हो चुकी है। अब इस टीम को 2 मैच और खेलें और आने वाले दो के दोनों मैच में जीतने के साथ साथ बाकी अदर टीमों पर डिपेंड रहना होगा, साथ में अपना नेट रन रेट भी काफी बेहतरीन करना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। Points table में पांचवें पायदान पर है दुबई कैपिटल। इस टीम ने भी अब तक 8 मैच खेला और इन 8 मैचों में से सिर्फ 3 मैच में इस टीम को जीत मिली है, 5 मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। दुबई कैपिटल्स के पास टोटल 6 पॉइंट है, नेट रन रेट जो है माइनस जीरो पॉइंट थ्री एट nine है। अब इस टीम को 2 मैच और खेलना है और ये दो के दोनों मैच में जीतने के साथ साथ बाकी अदर टीमों पर डिपेंड रहना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। Points table में चौथे पायदान पर है डेजर्ट वाइपर्स। इस टीम ने भी अब तक 8 मैच खेला है और इन 8 मैचों में सिर्फ 3 मैच में इस टीम को जीत मिली है, जबकि 5 मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। डेजर्ट वाइपर्स के पास टोटल 6 पॉइंट है, नेट रन रेट जो है माइनस जीरो पॉइंट टू नाइन eight है, जो कि दुबई कैपिटल और शारजाह वॉरियर्स से थोड़ा बेहतरीन है। अब इस टीम को 2 मैच और खेलें, आने वाले दो के दोनों मैच में जीतने के साथ साथ अपना नेट रन रेट थोड़ा बेहतरीन करना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं Points table में तीसरे पायदान पर है गल्फ गैंट। इस टीम ने अब तक 8 मैच खेला और इन 8 मैचों में से 4 मैच में इस टीम को जीत मिली है, जबकि 4 मैचों में हार का सामना करना पड़ा और इस टीम के पास टोटल 8 पॉइंट है, नेट रन रेट जो है प्लस जीरो पॉइंट फोर थ्री four है। अब इस टीम को 2 मैच और खेलना और आने वाले दो के दोनों मैच में इस टीम को जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं Points Table में दूसरे पायदान पर है अबू धाबी नाइट राइडर्स। इस टीम ने अब तक आठ मैच खेले और इन आठ मैचों में से पांच मैच में इस टीम को जीत मिल चुकी है, जबकि तीन मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। अबू धाबी नाइट राइडर्स के पास टोटल दस पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus zero point two six nine है और ये टीम ऑलमोस्ट प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर लिया। अभी इस टीम को दो मैच और खेलें, आने वाले इन दो के मैचों में से कम से कम एक मैच में और जीतना होगा, तब ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में जगह पक्की कर लेगी। वहीं Points Table में पहले पायदान पर है एमआई एमिरेट्स। इस टीम ने अब तक आठ मैच खेला और इन आठ मैचों में से छह मैच में इस टीम को जीत मिली है, जबकि मात्र दो मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। एमआई एमिरेट्स के पास टोटल बारह पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus two point zero five five, जो कि सभी टीमों से काफी बेहतरीन है और ये टीम जो है ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर चुकी है। अब इस टीम को दो मैच और खेला, आने वाले दो के दोनों मैचों में अगर ये टीम जीत हासिल कर लेती है तो Points Table में पहले पायदान पर ही फिनिश करेगी। दोस्तों ये रहा ILT20 2024 का नया Points Table, जो कि 24 मैच के बाद का। तो आपको क्या लगता है एमआई एमिरेट्स और अबू धाबी नाइट राइडर्स के साथ कौन सी बाकी दो टीमें और रहेंगी जो प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर पाएंगी? comment करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने, अगर आपको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.